अलो फ्रेंड स्वागत है आपका में चरपार आज हम आपके लिए लेकिया है बेसन और बैगन का बहुत ही ज़्यादा चरपटा कुरकुरा कराय नास्ता जिसे खाना तदूर की बात है आपने पहले कहीं देखा भी रही होगा वैसे तो आपने हजारों नास्ते खाए होंगे दूसरों को भी खिलाए होंगे लेकिन एक बार इस बैगन के नास्तों को बना कर देखिए आप सारे नास्ते बहुत जाएंगे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरा होने के साथ आप इसे लंबे समय तक श्टोर भी कर सकते और इस दिवाली आप इसे जरूर ट्र पैसा बैकि इस तरह से इस चलिए लंब्र जर्वाले चिस्तमाल किया बहुत जबहुत पैसा निए इपली कट्वर हें ऑल्ट कर सकते कोई लेक्सिन कर सकते हैं तो चलिए पटाफट बनाना सुरूर करते हैं तो पहले मैंने वैगन को अच्छे से वाउस कर लिया अब मैं इसकी कटिंग करूंगी कटिंग कैसे करनी आपको बताते हैं तो यहां पर देखिए आप ले लिगे और नाइफ का जो यह नुकीला होता है इस तरीके से आ आराम से लगा लिया है पूरा यहां तक देख रहें आप लोग यह देखिए इसी तरीके से हम सारे वैगन में कट लगाएंगे तो यह रैस्पी आप एक बार जरूर ट्राय करना बहुत ज़दा यूनिक होने के साथ साथ काफी बढ़िया है तो यह देखिए इस तरह से फरतन लीज़े ठोड़ा सा फैला हुआ हुए लीज़े और इसमें मैं तेल डाला है तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे जप तक आपका तेल गरम नहीं होगा आपको इसके अंदर कुछ भी निडाला है वैगन को अच्छे पोश्ट लीजगा ताकि इसमें बिल्गुल भी नमी ना रहे अगर नमी रहेगी तो आप तेल में डालेंगे तो उसके चीटी आपके उपर पढ़ सकते हैं जो आपको नुक्सार पहुचा सकते हैं इसलिए बैगन को अच्छा से मैंने वास कर लिया है आप इस तरह से मैं बैगन को पूरा नहीं पकाएंगे हम इसे सिर्फ 50% तक पकाएंगे तो यह जब इस तरह सोने डाल दिया है और फ्लेम आपको है रपना है लो फ्लेम का इस्तेमाद नहीं करना है हाइं टोट थे घरी डेखक्वें कर दो यहां पर आपको इसे सिर्फ 2 बंट पकाना है ज्यादा नहीं पकाना है यह देख्यों इसको हम हलका सा थंडा होने देंगे जब तक हम दूसरा काम कर लेंगे विचली इसको हम हटा कर साइड ले रख देते हैं तो फ्रेम्ट देखिए मैंने दूसरा पैन ले लिया है औ में गरम कर सकते हैं क्लॉंजी जिसको मग्रेल भोलतें आप की तरफ इसे क्या ऊक्षे दूरू बताना तो यहां पर हम एक बड़ा जबाइन नहीं डालेंगे हम डालेंगे मग्रेल आप जहें तो जुआब यहां के पास मग्रेल ना हो तो आप एधा चमपर डालेंगे और आप जहाँ हमेगे शनी की आपर हमारे कच्छी डाल है फिल्कुल रख मुझे से बित्किन धीवाँ से इसा हैं परसे हैं अब यहांगे बिल्कुल अच्छे से डन हो चुका है और हमने इसे कम से कम एक नड़ तक धीमी धीमी आज पर भोना है अब इस मसाले को हमें एक बड़तर में निकाल कर ठंडा करना है गरम नहीं इस्तमाल करना है और यह मसाले की जो खुसबू है वो आप एक बार बना कर देखेगा आपका पूरा किचन महग जाएगा तो चलिए इसको इक बड़तर में टास्पर कर लेते हैं तो फ्रेंट यह देखिए हमारा मसाला बिल्कुल अच्छे से थंडा हो चुका है अब इसे हम एक मिक्सी के जार में टास्पर करेंगे यह वाले में तो चलिए टास्पर करते हैं फटा- तो कड़ी बता इसमें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेट है अगर आके पास ना हो तभी आप इसमें धलिया डालना अगर हो तो यही डालना तो 20 से 25 हम इसमें डालेंगे कड़ी पते जो हमारे फ्रस वाले हैं यहां पर आपको ताजे वाले इस तबाल करना है सुखा वाल आपको दिखाते हैं इसतरा से मैं अपको दिखाते हैं बिल्कुली पानी का इस्तमाल नहीं क्या है चुका है जो बंदे दर जड़ा में सबसे पहले चीज़ है नमक कि नमक इसके अंदर नहीं है तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा नमक डाली हूँ आपनोंने टेस्ट के कोड़िंग डालना जितना नमक खाते हैं अब इसमें एक चमद भरकर डालेंगे चार्ट मसाला अगर आके पार चार्ट मसाला नहां हो तो आप लोग ड्राय आमचुर पॉड़र यानि नेवू का रजबी डाल सकते हैं या फिर राय आमचुर पॉड़र जिसको क्या बहुते हैं खटाई वह भी डाल सकते हैं यहाँ थोड़ा सा टर्मली पॉड़र डालेंगे हाफ टीश्पून तक और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा साबोज जीरा जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट ऑफ लोक आएगा और अब इसके अंदर हम डालेंगे कास्मेरी लाल मेच तीक नहीं होती है और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आदा चमबच्ट होमेड गरम मसाला यह हमारा घर का बना मसाला है अगर आपको इसकी रेस्पी चाहिए तो कमेंटबॉक्स से कमेंट करना ताकि आपके दिमाग में कोई भी सवाल हो तो उसका जवाब आपको यहीं मिल जाए आपको कमेंट करने की जुरूर ना पड़े फिर भी मेरे लिए प्यारा सा कमेंट जुरूर छोड़ना मुझे अच्छा लगेगा कि आपको ही रहस्टी कैसी लगी यह देखिए सारी चीजे हमने जो कट लगाए से उससे आपको पता लग जाएगा कि वैगन हमारा कितना अच्छा था तो मैंने इसके देख लिए थे कीड़े उड़े कुछ भी नहीं थे वहीं आप लोगों में से कई लोग करके कहेंगे कि आपने तो देखा ही नहीं तो दिया जब मैंने इसको वास यहां पर हमको इसको इस तरह से अच्छे से ठूठ ठूस कर भरना है जब मसाले होंगे तभी तो खाने में मजाएगा यह देखिए इस तरह से देख रहे हैं विल्कुल बढ़िया तरीके से हो गया अब हम बाकी वाले को भी इसी तरीके से इसके अंदर डाल कर फिल करेंगे तो चलिए सारे कर लेते फिर आपको दिखाते हैं तो यहां पर मैं बता दूँ मैंने चारो तरफ जहां पर कट लगा है उसको फिल किया है आप लोग एक ही तरफ मत कर देना चारो तरफ जहां-जहां कर लगा है वहाँ वहाँ यह मसाले को बनना तभी आपका टेस्ट और आप लोगों में से करीद होगे एक तरफ भर देंगे पिर टेश नहीं आएगा तो बोलेंगे मैं तेश नहीं आया यह देखिए बिलकुर अच्छ तो मैंने फिल कर दिया अपने हाथों को थोड़ा से साफ कर लेती हूं देखिए क्या हालत बन गी इसकी फिर आप से मिलते तो फ्रेंट देखिए सारे मैंने कितने अच्छ से फिल कर दिया है बिलकुर मज़ा आ जाएगा खाके तो यहां पर देखिए मैंने एक बड़े साइच का बढ़ता लिया है और इसमें हम डालेंगे अपना बेशन जो हमारा था और इसको मैंने च्छान के लिया है आपको भ गरम होता रहे और टाइम की बचत हो जाए कि कई सारे लोगों की सिकायत होती कि मेरी वीडियो में काफी दर टाइम लग जाता है इसलिए मैं आज वीडियो को थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि हमारा वैगन के अंदर पहले से नमक मौजूद है मसाली का थोड़ा सा जाते तो मड़ डालिए आपकी मड़ी आप इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं आप इसमें हम थोड़ा सा ओई जो हमारा गरम हो रहा था उसमें से ले लेंगे और दो से तीन ड्रॉप डालेंगे बस काफी है इससे बहुत ही अच्छा कुरकुर और टेश्टी फ्लेवर आ अगर आप एक साथ पाई डाल देंगे तो लंच बढ़ देंगे तो अब मैंने इसमें एक कप पाई डाला है ज्यादा पानी आपको नहीं जालना है इसका जो बेस बनेगा यानि हम जो बैटरा गनाएंगे वह बहुत ज़दा पतला नहीं होना चाहिए अगर पतला होगा त ज्यादा नहीं डालोंगे और इसको वापस से मिक्स करोंगी इस तरह से तो यह देखिए मैंने मिक्स कर दिया है इस तरीके से आपका बैटर होना चाहिए यह देखिए करीश आपको दिखा रहे है रनी होना चाहिए बिल्कुल अच्छे से स्मूध मखर मलाई आप इसको हम मखर करके 5 मिनट का टायंग देंगे क्योंकि हम इसके अंदर कोई बेकिंग पॉर्ड़ या सोडी का इस्तमाल नहीं कर रहे हैं अगर आप चाहिए तो इसमें जल्दी हो तो थोड़ा सा बेकिंग पॉर्ड़ या सोडी का इस्तमाल करके इसे तुरन्थ बना सकते लेकिन हम तो इसे कवर करके रख देंगे और पांच विलट बास चेक करेंगे तो प्रेंट पांच विलट हो चुका है आईए चेक करते हैं तो यह देखिए हमारा जो बेटर था वह बिल्कुल अच्छे से पूल गया है और बेशन पूलने के बाद इस तरीके से और थिक हो गया है बस इतना ही थीक होना चाहिए बहुत ज़्यादा आपको पतला नहीं करना है अब हम क्या करेंगे चमबच को कर देंगे साइड में तो चलिए चमबच को मैंने कर दिया साइड में और यह हमारा चट पटा जो आप ऐसे भी खा सकते हैं जिन लोगों को सिकाया थे कि बहुत ज़ भी खा सकते रोटी बगरा के साथ लेकिन मैं इसको नाश्ता बना रही हो तो मैं इसके अंदर इसको दीव कर दोंगी तो अब हम इसके उपर इस तरह से पेशन को डालेंगे आप चाहे तो हाँ से भी कर सकते हैं यह देखिए विल्कुल अच्छा से कबर कर लेंगे तो चाह कि अंदर दिया था और आगा चाहिए वारट लेंगे आप शकने देंगे यांगे यह देंगे तो यह जब यह बिल्कुल अच्छा से क्रिस्पी हो जाएगा तब इस तरन करेंगे और आप इस तरीके से एक बार बनाकर देखना मजा आईगा पूखाकर तो फ्रेंड दो मिनट हो चुके हैं आई इसको हम टर्ण कर देते हैं तो यहाँ पर आप नाइप की सायता से या पर छोटे चंबस की सायता से इसको आराम से टर्ण कर दीजे इस तरह से और दूसरे साइड पी हम इसे दो मिनट पकाने के बाद पटाफट निकाल लेंगे तो यह हमारा बैगन पहले से पचास परचंट पर कुक है तो इसलिए हमें ज्यादा पकाने की दूरत नहीं पड़ेगी तो चलिए इसको पकाने के बाद मिलते हैं तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है बिल्कुल अच्छा से डन हो गया है अब मैं आपको करीग से दिखाते हैं यह देखें कितना बहतरी हिंसा बना है देख रहें आप लोग अब मैं इसको निकाल लूँगी पटाफट और जो हमारे दो बच्छे उसको बनाने के बाद आपसे मिलते हैं नहीं तो वीडियो काफी नंबर हो जाएगा यह देखें तयार हो चुका है तो बाकी यह भी बना है यह देखिए और जो बेशन हमारा बिल्कुल अच्छे से कोट हुआ है इसे मैंने सर्फ किया है यह वाली के साथ अगर आपको इसकी रेस्पी चाहिए तो कमेंट वाक्स से कमेंट करना आपके साथ से कर देंगे और आपको यह अमेजिंग सी रेस्पी कैसी लेगी जल्द अच्छे से कोख हुआ है आप इस तरह से चोटे लिट्रे पीसे डिवाइटर के महमानों को सब कर सकते हैं या फिर पूरा इसी के साथ भी सब्सक्राइब कर सकते हैं यह देखिए बिल्कुल अच्छे से हमारा नाइफ अंदर तक जा रहा है जिसका मतलब यह बिल्कुल वह आपको यह अमेजिंग रैस्पी कैसे लेगी लेयर देखिए हमारी कितने अच्छे से इसके पर चड़ी है तो बेशन आपका ठेक हो रहा चीए अगर लिक्वेड होगा तो कवर नहीं करेंगा तो बाइन टेक के मिलते हैं बहुत ही जल्दी आसान रैस्पी के साथ तर्थ अ